लोकसभा चुनाव में बी एस पी प्रमुख मायावती भले ही शुरू से कांग्रेस पर हमले बोल रही हों, लेकिन sp अध्यक्ष akhilesh yadav चुनाव के पहले चार चरण तक कांग्रेस को लेकर नरम ही नजर आए, लेकिन अब वो भी मायावती के सुर में सुर मिलाते नजर आ रहे हैं। अब वो खुलकर बी जे पी के साथ साथ कांग्रेस पर निशाना साध रहे हैं और मौजूदा सभी समस्याओं के लिए कांग्रेस को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। ऐसे में सवाल उठना लाजमी है कि चुनाव के चौथे चरण के बाद कांग्रेस पर अचानक हमलावर क्यों हुए अखिलेश? कांग्रेस पर akhilesh yadav के अचानक हमलावर होने का राज क्या है? सियासी जानकारों की माने तो अखिलेश के तेवर में आए बदलाव के पीछे सोची समझी रणनीति है। यू पी में अब जिन इलाकों में चुनाव होने हैं, यहां के सियासी संग्राम में sp बी एस पी गठबंधन, कांग्रेस और बी जे पी तीनों बड़ी मजबूती के साथ चुनावी जंग लड़ रहे हैं। इनमें से कई सीटें ऐसी हैं जहां कांग्रेस उम्मीदवार काफी मजबूत माने जा रहे हैं। प्रदेश के जिन सीटों पर वोटिंग बाकी है वो सभी पूर्वांचल इलाके की हैं। कांग्रेस ने यहां की सीटों की जिम्मेदारी प्रियंका गांधी को सौंपी है। प्रियंका ने भी हाल ही में कहा था कि कांग्रेस ने ऐसे उम्मीदवार उतारे हैं जो जीतेंगे या फिर बी जे पी का वोट काटेंगे। इसी दिन ही पार्टी अध्यक्ष rahul Gandhi ने भी कहा था कि मायावती और अखिलेश के रिमोट कंट्रोल की चाबी नरेंद्र मोदी के पास है। कांग्रेस के हमलावर रुख के चलते अखिलेश और मायावती भी सतर्क हो गए हैं। यू पी में हुए अब तक के चुनाव में कांग्रेस भले ही मुख्य मुकाबले में ना दिखी हो, लेकिन बाकी के बचे हुए चरण में पार्टी उम्मीदवार मजबूती से लड़ रही है। इनमें बहराइच, सुल्तानपुर, कुशीनगर, सलेमपुर, मिर्जापुर, प्रतापगढ़, भदोही, संत कबीरनगर, बस्ती और महाराजगंज जैसी लोकसभा सीटें शामिल हैं। इसके अलावा जिन सीटों पर पांचवें चरण में वोटिंग हुई उनमें धौरहरा, सीतापुर, रायबरेली, अमेठी, बाराबंकी, बांदा और फतेहपुर सीटें प्रमुख हैं। इन सीटों पर कांग्रेस मुख्य मुकाबले में है। अखिलेश मायावती इस बात को बखूबी समझते हैं कि अगर कांग्रेस के खिलाफ जवाबी हमला नहीं किया तो पूर्वांचल की सियासी लड़ाई कहीं प्रियंका बनाम नरेंद्र मोदी के बीच सिमट कर ना रह जाए। कांग्रेस ने कई सीटों पर sp बी एस पी से आए नेताओं को चुनावी मैदान में उतारकर गठबंधन के समीकरण को पहले ही बिगाड़ दिया है। यही वजह है कि अखिलेश मायावती दोनों ही प्रियंका और राहुल के बयान से बेचैन हो गए हैं और अब दोनों नेता कांग्रेस पर करारा हमला कर रहे हैं। India News Viral की रिपोर्ट।